नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं इंडियन इन्फोटेक एंड सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग, क्योंकि इंडियन इन्फोटेक ने अपने जून क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है और आज के दिन ही इस कंपनी का जून क्वार्टर का रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है। आप देख सकते हैं कि 10 अगस्त 2022 आपके सामने यहाँ प्रेजेंट हो रहे हैं और आज ठीक शाम को सात बज के इक्यावन मिनट पर कंपनी का जो रिजल्ट है वो प्रेजेंट किया गया है। तो चलिए हम देखते हैं कि ये कंपनी अंदर से कितना स्ट्रांग है और ये कंपनी जो रिजल्ट प्रेजेंट किया है ये अपने कोर बिजनेस से किस तरह के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। इसके अलावा फ्रेंड्स, हम इसके और डेटा को भी माइनिंग करेंगे और देखेंगे रिजल्ट प्रेजेंट किया गया है ये वास्तव में सही है या फिर एक ट्रैप है हम लोगों को फंसाने के लिए, तो इसकी भी जानकारी हम इसमें देंगे आपको। तो चलिए सबसे पहले हम इसके रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका रिजल्ट कहाँ तक सही है। तो फ्रेंड्स, ये जो डेटा आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, तो आप इसे इन लाख में ही कंसीडर करेंगे। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल इनकम प्रेजेंट किया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से इस क्वार्टर में, वो 230 लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इन्होंने जो अपना टोटल इनकम प्रेजेंट किया था वो चार हज़ार आठ सौ चौंसठ लाख से भी ज़्यादा का आप यहाँ देख सकते हैं। इसके अलावा पिछले ईयर जून क्वार्टर में इस कंपनी ने जो टोटल इनकम प्रेजेंट किया था वो 225 लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे टोटल इनकम में तो कंपनी का जो टोटल इनकम है इस क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर आपको यहाँ पे उछलते हुए दिखेगा, लेकिन अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो आपको यहाँ पे बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। तो इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे कि ऐसा क्यों है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये कंपनी एक्सपेंस कितना किया है और इस कंपनी को नेट profit कितना हुआ है। फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो अपना टोटल नेट profit प्रेजेंट किया है इस क्वार्टर में 201 लाख पैंतीस हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इस कंपनी ने 4000 लाख से ज़्यादा का टोटल इनकम प्रेजेंट करने के बावजूद भी कंपनी का जो नेट profit है वो माइनस में जाता है और 5 करोड़ से ज़्यादा कंपनी नेट profit यहाँ प्रेजेंट करती है और कंपनी को यहाँ पे 5 करोड़ से ज़्यादा लॉस देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके क्या रीज़न है? तो फ्रेंड्स, इसके रीज़न ये हैं कि इस कंपनी ने जो अपना अदर बिजनेस से profit को जनरेट किया था वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा जनरेट किया था। तो आइए देखते हैं कि ये कंपनी अपने अदर बिजनेस से कितना profit जनरेट किया है जिसका इफेक्ट आपको देखने को मिले हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, इनका जो टोटल इनकम है वो पिछले क्वार्टर में बहुत ज़्यादा देखने को मिला है और कंपनी का टोटल इनकम 4000 लाख से भी ज़्यादा का टोटल इनकम यहाँ प्रेजेंट किया गया था। इसके बावजूद भी कंपनी को पिछले क्वार्टर में बहुत बड़ी लॉस उठानी पड़ी थी। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न था एक्सपेंस का। लेकिन फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा एक्सपेंस ये क्यों कर रहे हैं और क्यों किए थे, इसकी भी जानकारी हम आपको इसमें दे रहे हैं। तो चलिए हम देखते हैं उस डेटा को।
फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ जो डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी ने चार हज़ार पाँच सौ सत्तावन लाख से ज़्यादा का जो इन्होंने यहाँ पे सेल पोस्ट किया है वो शेयर ट्रेडिंग का है फ्रेंड्स, जिसकी वजह से इनका जो सेल है वो उछाल तो किया है, लेकिन इनका इन्वेस्टमेंट भी उतना यहाँ शो करना पड़ा है। आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया है बहुत ज़्यादा किया है, जिसकी वजह से इनका जो नेट प्रॉफिट है, है वो माइनस में चला गया है। तो चलिए आप देखते हैं कि कंपनी अपने कोर बिजनेस में कितना हद तक इंप्रूवमेंट दिखाई है। क्या कंपनी का कोर बिजनेस नीचे की तरफ मूव किया है या फिर अपर की तरफ मूव की है। तो फ्रेंड्स, कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो इंटरेस्ट इनकम है फ्रेंड्स, और कंपनी का जो इंटरेस्ट इनकम है वो इस क्वार्टर में बेतहाशा बढ़ते हुए आपको दिखेगी, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इनका कोर बिजनेस आपके सामने यहाँ प्रेजेंट हो रहे हैं और कंपनी अपने कोर बिजनेस से जो प्रॉफिट जनरेट किया है वो दो सौ तीस लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी ने अपना कोर बिजनेस से प्रॉफिट को जनरेट किया था तीन सौ छह लाख का, जबकि पिछले ईयर जून क्वार्टर में कंपनी ने अपने कोर बिजनेस से जो प्रॉफिट को जनरेट किया था वो दो सौ पच्चीस लाख का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो भी आपको इसमें ज़बरदस्त उछाल देखने को मिलेगा, और अगर आप कंपेरिजन करेंगे ईयर ऑन ईयर तो भी आपको इसमें बहुत बड़ी उछाल देखने को मिलेगी। और फ्रेंड्स, ये डेटा जो आपके सामने प्रेजेंट किए गए हैं ये रियल डेटा है और कंपनी को इस क्वार्टर में शानदार प्रॉफिट हुआ है ड्यू टू इनके कोर बिजनेस से। तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो ध्वस्त हो रहा है, बल्कि इस कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो अपर की तरफ मूव कर रहा है। तो फ्रेंड्स, ये कोई ट्रैप नहीं है, कंपनी रियल में अपने बिजनेस को जनरेट करके दिखाई है। और यहाँ पे जो आपको पिछले क्वार्टर में इतना बड़ा लॉस दिख रहा है इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप इसे भी अपने माइंड में रखें। तो रही बात ये स्टॉक अब किधर मूव करने वाली है, तो फ्रेंड डेफिनेटली अभी कुछ दिनों तक स्टॉक में आपको अपर सर्किट पे अपर सर्किट दिखेगी, लेकिन कुछ ही दिनों में इट मीन्स एक से दो ट्रेडिंग में ही इस स्टॉक को पाँच परसेंट में क्लोज कर दिया जाएगा। इट मीन्स पाँच परसेंट के जो अपर और लोअर सर्किट का बैन है उसमें इसे बैन कर दिया जाएगा।
फ्रेंड्स, इस चैनल पे रिजल्ट के बारे में अपडेट की जाती है और आप मॉर्निंग में ही जान जाएंगे कि आज किस कंपनी के रिजल्ट आने वाले हैं। उसके बाद जब कंपनी रिजल्ट प्रेजेंट करती है तो सबसे पहले इस चैनल पे रिजल्ट के बारे में फ्लैश की जाती है कि इस कंपनी का रिजल्ट कैसा रहा है। तो इस चैनल पे आप सबसे पहले रिजल्ट की जानकारी ले सकते हैं कि आपके स्टॉक का रिजल्ट किस तरह का रहा है। तो फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करके इस चैनल से जुड़ जाएं।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।